सावनेर तहसील के बंद पड़े कन्हान नदी के घाट से खुलेआम रेती चोरी की घटना कोई नई बात नहीं है। स्थानीय राजस्व विभाग कितने भी सतर्कता बरते, लेकिन रेती चोरी में लिप्त चोर अपने कार्यों को अंजाम देने में न दिन देखते हैं न रात। अब तो रेती चोरों के हौसले इतने बुलंद हो गए हैं कि वे अधिकारियों से भिड़ने तक गुरेज नहीं रहे और कई बार तो वे हमलाखोरी तक पेश आने लगे हैं। ऐसे ही रेती चोरी का मामला 28 मई की सुबह साढ़े आठ बजे के करीब उजागर हुआ, जहां खापा निवासी पंकज पैठनकर अपने ट्रक क्रमांक एम एच चालीस ए के अठहत्तर अठारह से अवैध रेती परिवहन की जानकारी तहसीलदार प्रताप वाघमारे को प्राप्त होते ही उन्होंने अधीनस्थ राजस्व विभाग के जयसिंह राठौड़ तथा पटवारी खापा रोड स्थित उड़ान पुल के पास नाकाबंदी कर उक्त ट्रक को रोककर पूछताछ करने लगे। इतने में जांच अधिकारी को बातों में उलझाकर रेती चोर ट्रक लेकर फरार हो गए। उक्त मामले को सावनेर तहसीलदार ने गंभीरता से लेकर पूरे मामले की जांच तथा फरार ट्रक चालक, मालक तथा वाहन की खोज कर सावनेर पुलिस में उस पर मामला दर्ज कराकर आगे की कार्रवाई की जा रही है। प्राप्त जानकारी के अनुसार उक्त घटना में लिप्त खापा निवासी रेती चोर पंकज पैठनकर अपने आप को भारतीय जनता पार्टी का बड़ा कार्यकर्ता बताकर तथा पार्टी के बड़े नेताओं से करीबी संबंधों का धाता बताकर अधिकारी कर्मचारियों पर अपनी धौस जमाकर खुलेआम रेती चोरी की वारदातों को अंजाम देता है और शायद बड़े नेताओं के रसूख के कारण ही उसके हौसले और बुलंद होते जा रहे हैं, जिसके चलते वह अधिकारियों से भिड़ने लगा है। या यूं कहे कि चोरी तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी। प्राप्त विश्वस्त जानकारी के अनुसार रेती चोर पंकज पैठनकर पर इससे पहले भी अनेकों बार बिना रॉयल्टी के रेती चोरी के मामले दर्ज है, लेकिन अपने आकाओं के रसूख के कारण हर बार बच निकलने में कामयाब हो जाता है। साथ ही उसके ट्रक क्रमांक एम एच चालीस ए के अठहत्तर अठारह पर सावनेर व कलमेश्वर तहसील में बैन लगा है, फिर भी उसका वाहन रास्ते पर चोरी की रेत धड़ल्ले से परिवहन करता है। वहीं अंतिम समाचार लिखे जाने तक सावनेर थाने में शिकायत दर्ज नहीं हुई थी। साथ ही आरोपी पंकज पैठनकर को इसकी भनक लगती ही रेती चोरी में इस्तेमाल किया गया खाली ट्रक सावनेर तहसील में लगाने की जानकारी निकल कर आ रही है। यह भी आगे जांच का विषय बनकर मामले में और भी आरोपी बढ़ने की शंकाओं को नकारा नहीं जा सकता। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेले।